नमस्कार साथियों, आप सभी का आपके अपने चैनल Learn and Share में मैं मनीष बिनवाल तहे दिल से स्वागत और अभिनंदन करता हूं। मेरे प्यारे साथियों, मेरे शेर और शेरनी और मेरे काजू कतलियों, हो जाओ तैयार। और अब आपको होने वाला है सामाजिक विज्ञान से प्यार। तो हम लोग जल संसाधन के बारे में शुरू कर चुके थे। हम लोग जान चुके हैं कि जल हमारी पृथ्वी पर कितना है और उसको किस प्रकार से हमें बचाना चाहिए, किस प्रकार से उसका संरक्षण करना चाहिए। अब आज हम जानेंगे कि सरकार किस प्रकार से जल का ज्यादा से ज्यादा सही उपयोग कर रही है, उसका सही प्रयोग कर रही है और हम लोगों तक पहुंचा रही है। तो हम लोग शुरू करते हैं आज हमारे अध्याय -3 जल संसाधन का लेक्चर नंबर 2। तो सरकार ने जो सबसे पहले जो पॉलिसी सरकार की रही है वो रही है बहु-उधेशीय नदी परियोजनाएं। ये बहु-उधेशीय नदी परियोजनाएं है क्या है, इनको हमें समझना होगा। बहु मतलब बहुत सारे, बहुत ज्यादा, उद्देश्य मतलब हमारे पर्पज बहुत ज्यादा है, मतलब हमारे ऑब्जेक्टिव्स हैं वो बहुत ज्यादा है। मल्टीपर्पज, मल्टीपर्पज नदी परियोजना, नदी मतलब रिवर और परियोजना मतलब प्रोजेक्ट्स। ऐसे प्रोजेक्ट्स सरकार चलाना चाहती है जो क्या हो, मल्टीपर्पज हो, बहुउद्देशीय हो, ठीक है, एक तीर से दो निशाने लग जाए ऐसा काम सरकार करना चाहती है मेरे प्यारे विद्यार्थियों। मतलब एक नदी पे कुछ ऐसा कुछ बना दे सरकार जिससे क्या हो, बहुत सारे जो हमारे उद्देश्य हैं, भाई घरों में भी पानी पहुंच जाए, खेती के लिए भी पानी पहुंच जाए, बिजली का भी उत्पादन हो जाए, ऐसे बहुत सारे जो काम है ना वो एक जगह से होना शुरू हो जाए, ऐसे प्रोजेक्ट सरकार चला रही है जिसे मल्टीपर्पज रिवर प्रोजेक्ट्स कह रहे हैं। तो बहुउद्देशीय नदी परियोजना और समन्वित जल संसाधन प्रबंधन। और हमें क्या करना है, जल संसाधन का प्रबंधन करना है, उसका मैनेजमेंट करना है, वो किस प्रकार से करते हैं। पर सवाल हमारे दिमाग में यही आता है कि क्या आज की जो लोकतांत्रिक सरकारें हैं सिर्फ वही आज इन बातों के लिए सोचती है? क्या ये बहुउद्देशीय नदी परियोजनाएं हैं, पानी को बचाने वाला जो मुद्दा है, ये सिर्फ आज हमारे बीच में है या आज की सरकारें सोचने लगी है या आप हम सोचने लगे? ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। बहुत पुराने समय से प्राचीन भारत में जलीय कृतियाँ, प्राचीन भारत में भी क्या है, पुराने भारत में भी ऐसी बातें सोची जा रही थी जिससे क्या हो कि पानी को बचाया जा सके, उसका प्रबंधन किया जा सके। मैंने कल आपको बताया था कि अगर आप मैनेजमेंट कर लोगे, मैनेजमेंट कर लोगे तो कंजर्वेशन होने लगेगा, प्रबंधन करना शुरू कर दोगे तो संरक्षण खुद पे खुद होगा, और संरक्षण होगा तो दुर्लभता रहेगी नहीं, पानी की कमी रहेगी नहीं। तो प्राचीन भारत में भी कुछ ऐसी जलीय कृतियाँ, जलीय कृतियाँ का मतलब है कुछ ऐसे आपको स्ट्रक्चर देखने को मिलेंगे, कुछ ऐसी चीजें देखने को मिलेंगी जिनमें क्या है, जल को स्टोर करा जा रहा है, पानी को रोका जा रहा है, उसका आगे भविष्य के लिए इस्तेमाल करा जा रहा है, जैसे टैंक हो गए हैं, ठीक है, और बड़ी-बड़ी झील है, इन सबके हम लोग आज चर्चा करने जा रहे हैं। ईसा से एक शताब्दी पहले इलाहाबाद के नजदीक श्रृंगवेरा में गंगा नदी की बाढ़ के जल को संरक्षित करने के लिए एक उत्कृष्ट जल संग्रहण तंत्र बनाया गया था। अब देखो, दो तीन बातें आपको एक तो यहाँ पे समझने की जरूरत है। एक तो है ना, ईसा पूर्वी में आप लोग बहुत कंफ्यूजन होते हो। देखो ये है ना, आप मान लो ये जीरो वाला साल है और इस वाले ईयर को आप बीसी कहो, बिफोर क्राइस्ट, जिसे हम ईसा पूर्वी कहते हैं, उसे हम बिफोर क्राइस्ट इंग्लिश में कहते हैं बीसी। और ये जीरो के बाद वाला जो साल है ये कौन सा हो गया, एडी, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, एनो डोमिनी। ये बिल्कुल आपकी मैथ्स की उसी लाइन की तरह है जो इधर क्या होता है, सारे नेगेटिव नंबर जो minus one, minus two, minus three, minus four होता है, और उधर सारे पॉजिटिव नंबर आते हैं एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, इस तरीके से चलता है। तो यहाँ बीसी है वो नेगेटिव वाला समय, और ये जीरो कौन सा ईयर है, ये जीरो वो समय है जब क्या हुआ था, लॉर्ड जीसस क्राइस्ट उनका बर्थ हुआ था। जीसस क्राइस्ट का बर्थ हुआ था। जीसस क्राइस्ट कौन है, जो क्रिश्चियनिटी के फाउंडर है, जो ईसाई धर्म के भगवान है, उनका क्या हुआ था, जन्म हुआ था इस साल में। इनके जन्म से पहले वाले जितने भी साल है वो बिफोर क्राइस्ट है, बीसी है, ईसा पूर्वी है, मतलब ईसा मसीह के जन्म से पहले, ईसा पूर्वी, तो ईसा मसीह के जन्म से पहले और उसके बाद वाला समय, एनो डोमिनी का इंग्लिश में मतलब होता है लॉर्ड ऑफ द ईयर। तो जो भगवान का समय है वो समय चल रहा है, मतलब ईसा मसीह वाला समय शुरू हो चुका है। तो बीसी में हमेशा याद रखिएगा कि लॉर्ड जीसस क्राइस्ट भगवान ईसा मसीह के जन्म से पहले है, ईसा पूर्वी। अब इन्होंने यहाँ पे क्या बोला, ईसा से एक शताब्दी पहले, तो ये शुरू होने से एक शताब्दी पहले मतलब लगभग लगभग सौ साल पहले इलाहाबाद के नजदीक, तो इलाहाबाद आप जानते हो, इलाहाबाद का अब तो नाम भी बदल गया है, प्रयागराज हो गया है, ठीक है, तो प्रयागराज हो गया के नजदीक एक श्री गंवेरा में गंगा नदी की बाढ़ के, जो गंगा नदी से जो बाढ़ आ रही है उसके जल को संरक्षित करने के लिए बहुत शानदार जल संग्रहण तंत्र बनाया गया। सोचो उस समय में भी लोगों को इतना आइडिया था कि किस प्रकार से हम लोग जल को इकट्ठा कर सकते हैं और आगे के भविष्य के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, पर अभी तक भी हम लोग इस बात को नहीं समझ पा रहे हैं कि भाई हमें किस प्रकार से जल को इकट्ठा करना चाहिए। चंद्रगुप्त मौर्य के समय बृहत स्तर पर बाँध, झील और सिंचाई तंत्रों का निर्माण करवाया गया। देखो चंद्रगुप्त मौर्य भैया भारत के बहुत फेमस राजाओं में से एक रहे हैं। अब आप बोलोगे सर ये तो चंद्रगुप्त मौर्य की फोटो नहीं है, बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी चंद्रगुप्त मौर्य की इमेज नहीं है। पर गुरु के बिना है ना, गुरु के बिना शिष्य की कोई वैल्यू नहीं होती है। आप किसी भी फील्ड में चले जाओ, कहीं पर भी चले जाओ, आपको गुरु की जरूरत पड़ती है। और अगर शिष्य की जगह गुरु का नाम आ जाए ना तो बहुत बड़ी बात है। यह है भैया चाणक्य जी, ये वह चाणक्य हैं जिन्होंने हर पथ पर, हर मार्ग पर क्या है, चंद्रगुप्त मौर्य को मार्गदर्शन दिया है, बताया है ऐसा नहीं ऐसा करना है, ऐसा नहीं ऐसा करना है। और ऐसे गुरु जब किसी को मिलते हैं तो वो बहुत धन्य होता है। कबीरदास जी की दो पंक्तियां मुझे याद आती है, कहते हैं कि या तन विष की बेलरी गुरु अमृत की खान, शीश दियो जो गुरु मिले तो भी सस्ता जान। कहते हैं कि जो हमारा तन है, हमारी जो बॉडी है, वो सिर्फ और सिर्फ विष है, मतलब जहर है, और जो गुरु होता है ना वो अमृत की खान है, वो पूरी माइन है अमृत की, माइंस है। और अगर शीश देकर भी अगर अच्छा और सच्चा गुरु मिल जाए ना तो सौदा जो आपने कराना बहुत सस्ता है। मतलब गुरु के आगे शीश भी काट करके दे दो ना तो कोई बड़ी बात नहीं। तो गुरु का महत्व बहुत बड़ा होता है, इसलिए मैंने चाणक्य जी की फोटो यहाँ पे लगाई जो चंद्रगुप्त मौर्य जी के गुरु जी थे। तो चंद्रगुप्त मौर्य ने उस समय में बृहत स्तर मतलब बहुत लार्ज स्केल पे, बहुत बड़े स्केल पे बाँध, झील और सिंचाई तंत्रों का निर्माण करवाया।
अब यहाँ पे देखो मैं आपको मैप के द्वारा दिखाता हूं। सबसे पहले कलिंगा उड़ीसा, ये कलिंगा वाला एरिया <coughs> यहाँ पर उन्होंने सिंचाई के लिए, सिंचाई के लिए इरिगेशन के लिए, अब इरिगेशन और सिंचाई क्या होता है, जो खेतों में पानी पहुंचाने के लिए जो व्यवस्था करी जाती है उसे हम सिंचाई कहते हैं, इरिगेशन कहते हैं। तो वो जो व्यवस्था है वो कलिंगा में उड़ीसा। उसके बाद नागार्जुन कोंडा आंध्र प्रदेश, ये रहा नागार्जुन कोंडा का। उसके बाद कोल्हापुर महाराष्ट्र, ये रही कोल्हापुर महाराष्ट्र। इन सभी जगह क्या है, चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने काम करवाए। अपने समय की सबसे बड़ी कृत्रिम झीलों में से एक भोपाल झील 11वीं शताब्दी में बनाई गई थी। देखो 11वीं शताब्दी में, इलेवेंथ सेंचुरी में बनाई गई थी क्या, भोपाल झील। ये देखो भोपाल झील का मैंने आपको नजारा दिखाया, बहुत ब्यूटीफुल, बहुत प्यारा सा नजारा आपको देखने को यहाँ पर मिल रहा है, बहुत अच्छा नजारा है भोपाल झील का। और भोपाल झील मध्य प्रदेश में। चौदहवीं शताब्दी में इल्तुतमिश ने दिल्ली में सिरी फोर्ट, सिरी फोर्ट क्या है, एक सिरी किला है, ठीक है, उस क्षेत्र में उन्होंने जल की सप्लाई के लिए होज खास एक विशिष्ट तालाब बनवाया। तो होज क्या है, होज जैसे एक तालाब की तरह, एक टैंक की तरह आप मान सकते हो, जिसमें क्या है वो पानी को इकट्ठा किया जा सके। तो सिरी फोर्ट में के आसपास जो लोग रह रहे हैं उनके जल सप्लाई करने के लिए इल्तुतमिश ने क्या करवाया था, होज तालाब बनवाया था। ये एक सिरी फोर्ट की इमेज दिखाई गई है। इस सिरी फोर्ट की जो अंदर का ऑडिटोरियम है, जो अंदर का सभागार है, वहां की इमेज है, जहां पे बराक ओबामा खड़े होकर के भारतीयों को क्या कर रहे हैं, संबोधित कर रहे हैं, अपना भाषण दे रहे हैं। ये जो भी हमें पता चला है कि भैया चंद्रगुप्त मौर्य के पास से इतनी इतनी झीलें बनाई हैं, इल्तुतमिश ने ये काम करा है, इन सब का जो सोर्स है वो है डाइंग विजडम CSE 1997 की रिपोर्ट के अनुसार हमें सब बातें पता चलती। बाँध क्या है और वे हमें जल संरक्षण और प्रबंधन में कैसे सहायक है, आज का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक ही हमारा ये। आज का सबसे इंपॉर्टेंट जो टॉपिक है वो बाँध है, जिसे हम इंग्लिश में Dam कहते हैं। अब इस टॉपिक में हमें ये जानना है कि Dam होते क्या है, बाँध है क्या, और उसके अलावा बाँध हमारे लिए, हमारी व्यवस्थाओं के लिए अच्छे हैं या बुरे हैं, और अगर अच्छे हैं तो फिर आंदोलन क्यों हुए इनको रोकने के लिए कि ये नहीं बनने चाहिए, क्या-क्या समस्याएं हैं वो हम लोग जानते हैं। परंपरागत बाँध नदियों और वर्षा जल को इकट्ठा करके बाद में उसे खेतों की सिंचाई के लिए उपलब्ध करवाते हैं। देखो एक बाँध का मतलब क्या होता है, एक पानी का फ्लो को रोक देना है। नॉर्मल सी जो मैं आपको बात बताना चाहता हूं वो है कि पानी के फ्लो को रोक देना है। जैसे कि मान लो <coughs> ये यहाँ पर पानी की नदी बह रही है और आपने का, काफी बार देखा भी होगा जब बहुत ज्यादा बार पानी बहता है तो हम यहाँ मिट्टी का वो बना देते हैं, ठीक है, मिट्टी से उसको मिट्टी खड़ी कर देते हैं, मिट्टी बीच में लगा देते हैं, जिससे क्या हो पानी का बहाव हल्का कम हो जाए और ज्यादा आगे ना बहे, वहां रुक जाए। तो ये एक तरीके से जो आपका ने मिट्टी का भी बनाया, ये भी एक तरीके का Dam है, ये भी एक तरह का बाँध है। बाँध मतलब पानी को बाँध देना, रोक देना, वही वो उससे आगे ना बढ़े, तो बाँध यही है। तो परंपरागत बाँध, जो ट्रेडिशनल बाँध हमारे समय से चलते आ रहे हैं पुराने समय से, वो नदी और वर्षा के जल को इकट्ठा करने के लिए। अब देखो यहाँ पे जब आप बाँध बना दोगे, यहाँ से मिट्टी से कर दोगे, ये पानी आगे नहीं जाएगा तो यहाँ इकट्ठा होता जाएगा ना, कॉमन सेंस वाली बात है। जब हम उसे आगे बहने ही नहीं दे रहे हैं तो इकट्ठा होता रहेगा, और इकट्ठा होता रहेगा तो हम उसे कभी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो उसी प्रकार से इकट्ठा करके फिर बाद में उसे खेतों में सिंचाई के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लोगों तक पानी पहुंचाने के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और अभी हम जानेंगे कि आज के जो बाँध है, आज के जो डैम है, सिर्फ और सिंचाई के लिए इस्तेमाल नहीं हो रहे, बल्कि बहुत सी जगहों के काम आ रहे हैं। हमारे घरों पे पानी बाँध से आता है, हमारे जो बिजली आ रही है उसमें बाँध का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। सब आजकल बाँध सिर्फ सिंचाई के लिए नहीं बनाए जाते, अपितु उनका उद्देश्य विद्युत उत्पादन, विद्युत उत्पादन मतलब बिजली का उत्पादन, जो बिजली हमारे घरों में आ रही है, जिससे हमारे घरों में रोशनी हो रही है, उस विद्युत का उत्पादन भी क्या कहां से करा जा रहा है, जल से करा जा रहा है। इसीलिए कहते हैं कि भाई जल है तो जीवन है। मतलब आप सोचो यार कितना, किस हद तक जल हमें मदद कर रहा है, किस हद तक हमें मदद कर रहा है हमारे जीवन को कंफर्ट जोन में लाने के लिए जल हमारी कितनी मदद कर रहा है। हम सिर्फ इतना सोचते हैं कि हम पानी पी रहे हैं वही इंपॉर्टेंट है, वो तो सबसे इंपॉर्टेंट है, पर उसके अलावा भी कितना काम आ रहा है उस चीज को हमें समझने की जरूरत है। विद्युत उत्पादन हो रहा है, घरेलू घरेलू इस्तेमाल में आ रहा है। भाई हम कपड़े धोते हैं पानी से धोते हैं, सब्जी बनती है पानी से बनती है, चपाती बनती है पानी से बनती है, हम नहाते हैं पानी से नहाते हैं, गाड़ी धोनी होती है पानी से धुलते हैं, सारे काम जो घरेलू काम है वो सारे के सारे किससे पानी से होते हैं, तो जल की तो हमें जरूरत होती है। औद्योगिक उपयोग, अगर आपको कोई इंडस्ट्रियल यूज करना है, अब बड़े बड़े उद्योग है, आप देखते हैं बहुत बड़े बड़े उद्योग है, तो बड़े बड़े उद्योगों में जो मशीनें चलती है उसमें पानी की जरूरत होती है, और कोई वहां पे सामान बन रहा है उसमें पानी की जरूरत होती है, वहां पे लाइट की जरूरत होगी तो लाइट हमने पढ़ लिया है, विद्युत उत्पादन होगा, तो औद्योगिक उपयोग में भी आ सकता है। जल की आपूर्ति, ठीक है, जो जल की अगर कहीं कमी हो जाती है तो उसको पूर्ति करने के लिए भी बाँध में जो हमने जल इकट्ठा कर रखा है वो काम आ जाएगा। बाढ़ नियंत्रण, बाढ़ नियंत्रण में भी हमारी क्या है, मदद करता है। मनोरंजन, आंतरिक नौचालन और मछली पालन। आंतरिक नौचालन मतलब वहां पे आप नाव चलाने का भी काम कर सकते हो, मछली पालन का भी काम कर सकते हो, तो इस प्रकार से वहां पे मनोरंजन भी हो जाएगा। मतलब बहुत से काम है ना, बाँध आपके बहुत काम आ रहा है, डैम बहुत काम आ रहा है। ये आपकी एक NCERT की इमेज दिखाई गई जो हीराकुंड डैम के बारे में बताया गया है। ये हीराकुंड डैम की इमेज आपको दिखाई गई। अब देखो कितना विशाल बाँध है ना, फैला हुआ होता है, कहां तक वो पानी को रोकने की कोशिश करता है। इसलिए बांधों को बहुउद्देशीय परियोजनाएं भी कहा जाता है, जहां एकत्रित जल के अनेकों उपयोग समन्वित होते हैं। अब बांधों को बहुउद्देशीय परियोजना का, बहुउद्देशीय परियोजना का मतलब क्या है, मल्टीपर्पज। हमारा एक पर्पज नहीं है, हमारा पर्पज बहुत है, मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट है।
मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट है। क्या? Dam. जो Dam है, जो बाँध है, वो क्या है? मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट है। मतलब हमारे पर्पज बहुत सारे हैं। जैसे कि मान लो आज अगर आप टेंथ की NCERT बहुत अच्छे से पढ़ते हो और अगर आपका यूपीएससी क्रैक करने का सपना, आपका आईएएस आईपीएस बनने का सपना है, तो यहाँ पर मल्टीपर्पज काम हो जाएगा। एक तो आप टेंथ में बहुत अच्छे मार्क्स लेकर के आओगे, दूसरा आपका नॉलेज बहुत हाई लेवल पर होगा, और तीसरा आप यूपीएससी भी आराम से क्रैक कर लोगे अगर आप NCERT को बहुत अच्छे से पढ़ते हो। तो मल्टीपर्पज हो जाता है हमारा। तो हमारा जब उद्देश्य वो, तो एक उदाहरण जैसे मैं आपको देता हूँ दूध का। दूध है ना, हम पीते भी हैं, ठीक है, हम चाय में भी इस्तेमाल करते हैं, हम कॉफ़ी में भी इस्तेमाल करते हैं, मिठाई बनाने में भी इस्तेमाल करते हैं, दही जमाने में भी इस्तेमाल करते हैं, छाछ जो बनती है वो दही के बाद बनती है तो उसमें भी इस्तेमाल आता है, पनीर में भी इस्तेमाल आता है। तो अब दूध है ना, मिल्क है, वो मिल्क क्या हो गया, हमारे मल्टीपर्पज हो गया, बहुउद्देशीय हो गया, हम उससे बहुत से काम कर रहे हैं। तो उसी प्रकार से बाँध भी है ना, Dam भी है, तो वो हमारे लिए मल्टीपर्पज है, बहुउद्देशीय है, हमारे उससे बहुत से काम हो रहे हैं, जैसे कि विद्युत का उत्पादन हो रहा है, घरेलू उपयोग हो रहा है, औद्योगिक उपयोग आ रहे हैं, जल की आपूर्ति, बाढ़ नियंत्रण, मनोरंजन, आंतरिक नौचाल, मछली पालन, बहुत सारे काम क्या है बाँध से हो रहे हैं, Dam से हो रहे हैं। इसीलिए सरकार ने इसे क्या कहा है, बहुउद्देशीय परियोजना का है, मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट का है। जवाहरलाल नेहरू गर्व से बांधों को आधुनिक भारत के मंदिर कहा करते थे। अब भाई जवाहरलाल नेहरू को कौन नहीं जानता, जवाहरलाल नेहरू जी को कौन नहीं जानता, भारत के पहले प्रधानमंत्री, आजाद भारत के पहले प्रधानमंत्री कौन है, जवाहरलाल नेहरू जी हैं। ये इनकी चित्र मैंने आपको दिखाया है, ठीक है। तो हमने भारत के राष्ट्रवाद में भी इनके बारे में तो पढ़ा था। तो जवाहरलाल नेहरू जी ने बांधों को क्या कहा है, Dam को क्या कहा है कि आधुनिक भारत के मंदिर। आधुनिक भारत मतलब जो मॉडर्न इंडिया होगा। भैया हम लोग क्या है, ट्रेडिशनल और मॉडर्न इंडिया में आप समझो, परंपरागत भारत और आधुनिक भारत। परंपरागत भारत मतलब जो पुराने समय का भारत था, ठीक है, जहां पे पूरी तरीके से रीति रिवाजों को माना जाता था। और है अब हम लोग क्या है, आजादी का तो मॉडर्न हो चुके हैं, ब्रिटिशर्स की भी हम पर छाप छूटी है, ठीक है, वेस्टर्न कल्चर है जो पश्चिमी संस्कृति उसका भी प्रभाव हम पर आया है। तो अब हम समय के साथ मॉडर्न हो रहे हैं, हम नई नई टेक्नोलॉजी प्रौद्योगिकी का हम इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ये जो मॉडर्न भारत होगा ना, जो आधुनिक भारत होगा, उसके मंदिर है, टेम्पल्स हैं। तो Dam को, बांधों को उन्होंने क्या कहा, आधुनिक भारत के मंदिर कहा है, क्या कहा है, dams are the temple of modern India. तो Dam क्या है, टेम्पल है, मंदिर है। जैसे मंदिर क्या होता है, बहुत पवित्र होता है। आप भगवान के पास जाते हो तो भगवान क्या है, आप गरीब जाएगा तो उसकी भी सुनता है, ठीक है, अमीर जाएगा उसकी भी सुनता है, महिला जाएगी उसकी भी सुनता है, पुरुष जाएगा उसकी भी सुनता है, अगड़ी जाति का जाएगा उसकी भी सुनता है, पिछड़ी जाति का जाएगा उसकी भी सुनता है। मतलब भगवान सबकी सुनता है, मतलब मंदिर में सब जा सकते हो, सबकी भगवान सुनता है। उसी प्रकार से बाँध है ना, हर जगह का विकास करता है, गांवों का भी करता है, शहरों का भी करता है, कृषि में भी काम आता है, उद्योगों में भी काम आता है। तो उसी प्रकार से जैसे भगवान सबकी मुरादें पूरी करता है, उसी प्रकार से बाँध भी क्या है, बहुउद्देशीय काम हमारे लिए करता है। उनका मानना था कि किनका, जवाहरलाल नेहरू जी का, इन परियोजनाओं के चलते कृषि, भाई कृषि में मदद हो रही है ना, सिंचाई के लिए पानी जा रहा है, टाइम टू टाइम पानी मिल जाएगा, अच्छी फैसिलिटी हो जाएगी। ग्रामीण अर्थव्यवस्था, अब देखो हम लोग बहुत सी बार पढ़ चुके हैं कि पिचहत्तर प्रतिशत तक की आबादी, अब पिचहत्तर तो नहीं कह सकते आज के समय में, आज तो पचपन से साठ प्रतिशत तक की जो आबादी है वो आज भी कृषि पर निर्भर है, आज भी कृषि पर निर्भर है। और अर्थशास्त्र में हम लोग पढ़ चुके हैं कि आज भी जो कृषि है प्राथमिक क्षेत्र सबसे ज्यादा रोजगार देने वाला क्षेत्र है। तो कृषि क्या है, इतने लोग जब उस पर डिपेंडेंट है, जब उसका विकास होगा, कृषि का विकास होगा, और कृषि मुख्यतः ग्रामीण लोगों में ही कर रहे हैं, शहरों में कोई खेतीबाड़ी नहीं करता, शहरों में तो सब बस इधर से उधर भागते हैं, ठीक है। जो सिटिंग वर्क है, जो बैठ करके काम करने वाले काम है, वो लोग ज्यादा कर रहे हैं, कृषि वाला काम ज्यादा गाँव में हो रहा है। जब कृषि फलेगी फूलेगी, जब कृषि में बहुत अच्छा उत्पादन होगा, बढ़ोतरी होगी, तो उससे क्या होगा, ग्रामीण अर्थव्यवस्था का भी विकास होगा। उस गांव का किसान अगर ज्यादा से ज्यादा कृषि का सामान बाहर बेचता है, शहरों में बेचता है, वो सामान विदेशों में जाता है, तो उसको बहुत पैसा मिलेगा, बहुत अर्निंग होगी। तो वहां की जो गांव की अर्थव्यवस्था है, जो गांव की इकोनॉमी है, वो भी, उसमें भी सुधार आएगा। औद्योगिकीकरण, भाई औद्योगिकीकरण में भी हमें पानी चाहिए, इंडस्ट्रियों में, उद्योगों में हमें पानी की जरूरत है। और एक बात आपको मैं पहले भी कह चुका हूं जब मैंने अर्थशास्त्र आपको पढ़ाई थी कि भैया प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीय क्षेत्र और तृतीय क्षेत्र, ये तीनों क्षेत्र जो है ना इंटर रिलेटेड है। क्या है? इंटर रिलेटेड है, एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। प्रथा प्राथमिक के बिना द्वितीय का अधूरा है, द्वितीय के बिना तृतीय का अधूरा, तीनों एक दूसरे के बिना अधूरे हैं। अब जैसे कि मान लो यहां पर भी बात, जो नेहरू जी की बात है उसकी बात को समझने की कोशिश करते हैं उनकी, कि कृषि जब फलेगी फूलेगी, भाई कृषि का अच्छा विकास होगा तो कृषि क्या है, हमें कच्चा माल प्रोवाइड कराती है। भाई आप अगर कॉटन की शर्ट बनाना चाहते हो तो कॉटन जो कपास है वो कहां से आएगा, कृषि से ही आएगा, ठीक है। तो कृषि जो आपको मिल रहा है, अगर कृषि फलता फूलता है तो उद्योग वैसे ही फलेंगे फूलेंगे। कृषि प्राथमिक क्षेत्र का है, द्वितीय क्षेत्र का औद्योगिकरण है, उद्योग है, और उसके अलावा भी उद्योगों में भी हमें पानी की आवश्यकता होती है, बहुत ज्यादा जरूरत होती है, तो वो भी बाँध हमारी इच्छाएं पूरी करेंगे। अब देखो कृषि कहां पर है, ग्रामीण अर्थव्यवस्था को सुधार रही है। बड़े बड़े जो किसान हैं, जो किसानी होती है वो गांव में होती है, और उद्योग है ना, आपको उद्योग गांव में देखने को नहीं मिलेंगे। उद्योग कहां देखने को मिलेंगे, नगरों में देखने को मिलेंगे, शहरों में देखने को मिलेंगे। तो जब शहरों में बड़े बड़े उद्योग होंगे, ज्यादा से ज्यादा फैक्ट्री होगी, भाई ज्यादा से ज्यादा फैक्ट्री होने का मतलब क्या है, जब ज्यादा से ज्यादा उद्योग होगा तो उद्योग होने का मतलब क्या है, उत्पादन बढ़ेगा। मैं पूरी इकोनॉमिक्स को है ना सिर्फ इसी कॉन्सेप्ट पर खत्म कर सकता हूं कि जब ज्यादा से ज्यादा उद्योग होगा तो ज्यादा से ज्यादा उत्पादन होगा, जब उत्पादन होगा तो भैया रोजगार भी तो बढ़ेगा, एक इंसान तो सारे काम कर नहीं लेगा। जब रोजगार बढ़ रहा है तो लोगों की आय बढ़ रही है, और जब आय लोगों की बढ़ रही है तो क्या है, मूलभूत सुविधा है, जो फंडामेंटल, जो बेसिक हमारी जरूरतें हैं, जरूरतें, आवश्यकता है, इच्छाएं नहीं बोलिए, जरूरतें आवश्यकता है, हम उनको पूरा कर सकते हैं। सबकी इनकम बढ़ती है तो सब रोटी कपड़ा मकान जितना सक्षम हो जाएंगे वो ले सकते हैं और अपने जीवन का आराम से पालन पोषण कर सकते हैं। जब सबकी आय बढ़ जाएगी, सबकी स्थिति अच्छी हो जाएगी, तो उस नगर का भी तो विकास होगा ना भाई। सभी लोग फिर अच्छे तरीके से रहेंगे, सबके बढ़िया बढ़िया घर होंगे। कोई, कोई भी इंसान है ना झुग्गड़ झोपड़े में नहीं रहना चाहता, वो मजबूरी है उन लोगों की। जब इनकम बढ़ जाएगी तो लोग खुद पे खुद अच्छी जगह पे पहुंच जाएंगे। और जब आप इतना बड़ा उद्योग लग रहा है, आज मान लो किसी बिल्कुल बहुत बैकवर्ड इलाके में जाकर के, पिछड़े इलाके में जाकर के अंबानी साहब बोल दे मैं यहाँ पे रहना आज बहुत बड़ी फैक्ट्री खड़ी करने वाला हूं, दो साल के अंदर फैक्ट्री बन करके तैयार हो जाएगी। दो साल के बाद जब आप उस जगह को देखोगे ना, वो जगह में पूरा परिवर्तन आ जाएगा, पूरा का पूरा परिवर्तन आ जाएगा। वो फैक्ट्री हो जाएगी, उसके आसपास में इतना और भी काफी कुछ खुल जाएगा, लोग वहां पे बसना शुरू कर जाएंगे, उनका सेटलमेंट होना शुरू हो जाएगा, लोग रोजगार लोगों को मिलने लग जाएगा, तो वहां की स्थिति बदल जाएगी। जब औद्योगिकरण हो रहा है तो नगरीय अर्थव्यवस्था में भी सुधार आ रहा है, वैसे ही जैसे कृषि से ग्रामीण अर्थव्यवस्था में आ रहा था। इसीलिए जवाहरलाल नेहरू जी ने बांधों को, डैम्स को क्या कहा, आधुनिक भारत के मंदिर बताया। बहुउद्देशीय परियोजनाएं और बड़े बाँध नए पर्यावरणीय आंदोलनों जैसे नर्मदा बचाओ आंदोलन और टिहरी बाँध आंदोलन के कारण भी बन गए हैं। देखो अब मेरी बात सुनो, जब भी कोई योजना आती है, कोई भी अगर ऐसा काम सरकार कर रही है जहां पर क्या हो, सामाजिक समूह के बीच में टकराव होने की आशंका हो, तो वहां पर फैसला लेना, डिसीजन लेना मुश्किल होता है। मैं आपको बता देना चाहता हूं, जब भारत आजाद हुआ ना, उन्नीस सौ सैंतालीस में जब भारत आजाद हुआ था, तो भारत ने ये बात बोली थी कि भाई हम क्या है, हमें एक ऐसा विकास करना है जिसमें क्या हो, सामाजिक विकास भी हो, सामाजिक विकास भी होना चाहिए, मतलब सोशल डेवलपमेंट होना चाहिए। सोशल डेवलपमेंट का मतलब क्या है, जो भाई पिछड़ी जाति के लोग हैं, जो महिलाएं हैं, जो दलित समाज के हैं, आदिवासी समुदाय के लोग हैं, इन सभी का क्या है, विकास होना चाहिए। ठीक है, एक किसी समुदाय का एक विशेष वर्ग का विकास ना हो, सभी का हो, तो सामाजिक विकास भी होना चाहिए और इसके साथ आर्थिक विकास भी होना चाहिए, आर्थिक विकास भी होना चाहिए। आर्थिक विकास भी जरूरी है क्योंकि हमारे देश में उन्नति कैसे करेगा। तो सामाजिक और आर्थिक विकास, ये बात सरकार ने अपनी रखी थी। और उन्नीस सौ इक्यावन में, पचास में जब प्लानिंग कमीशन बनाया गया, योजना आयोग बनाया गया, तो उसमें यही बात रखी गई थी, हम सामाजिक विकास को और आर्थिक विकास को दोनों को ध्यान में रखते हुए हम लोग क्या है, काम करेंगे। अब जो हम लोग बाँध बना रहे हैं, जो हम डैम बना रहे हैं, वो आर्थिक विकास के रूप से, भाई विद्युत का बहुत बड़ा योजना चल जाएगी, लोगों को पानी पहुंच जाएगा, किसानों को पानी पहुंच जाएगा, ज्यादा से ज्यादा उत्पादन होगा, खूब हम बाहर विदेशों में माल बेचेंगे, ये आर्थिक विकास है। पर इसका सामाजिक जो रूप है, जो सामाजिक परिप्रेक्ष्य है, वो क्या है, जब आप बाँध बना रहे हो ना, तो उस जगह से, उस नदी के ऊपर जिस भी जगह बाँध बना रहे हो उसके आसपास की बहुत ज्यादा जगह आपको क्या है, खाली करवानी पड़ती है। उस जगह पे जो लोग रह रहे हैं उन लोगों को आपको क्या है, हटाना पड़ेगा, उन लोगों को आपको हटाना पड़ेगा। और इस बात से यहाँ पे जो दिक्कत है वो किन किन लोगों को हुई है, एक तो जो आदिवासी समुदाय के लोग हैं जो मुख्यतः वहां पे रह रहे हैं उन लोगों को दिक्कत है, उसके अलावा और कोई लोग और कोई समुदाय वहां पे रह रहा है तो उनको दिक्कत है। उसके अलावा जो तीसरी दिक्कत है वो किसको है, पर्यावरणविदों को। पर्यावरणविदों का मतलब है जो इन्वायरमेंटलिस्ट है, जो इन्वायरमेंट की, जो पर्यावरण की बहुत ज्यादा चिंता करते हैं कि भाई पेड़ नहीं कटने चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए, वैसा नहीं होना चाहिए, वो इन लोगों को कुछ प्रॉब्लम है, तो इसीलिए उन्होंने क्या है, आंदोलन चलाया, नर्मदा बचाओ आंदोलन, कि भाई नर्मदा पर क्या है, डैम मत बनाओ। तो ये जो आपको दिख रहा है जा रहा है, ये लोगो था उस आंदोलन का, नर्मदा बचाओ आंदोलन का ये लोगो था, और यही मांग करी गई थी कि भाई नर्मदा पे क्या है, डैम ना बनाया जाए। सरदार सरोवर डैम के बारे में भी हम आगे पढ़ेंगे। तो नर्मदा नदी पे कौन सा डैम बनाया गया था, सरदार सरोवर डैम बनाया गया था। ओके, ये है मेधा पाटकर। मेधा पाटकर कौन है, एक मतलब उस आंदोलन में, नर्मदा बचाओ आंदोलन में मुख्य लीडर थी, मेन लीडर थी ना, तो वो मेधा पाटकर थी। बहुत सी बार ये जेल में भी गई है और उसके बाद इन्होंने आंदोलन को फिर भी जारी रखा और आंदोलन पे इन्होंने बहुत काम किया। ये जो आपको दिखाया गया ये टिहरी बाँध है। टिहरी बाँध कहाँ पे है, टिहरी उत्तराखंड में है, ठीक है, वहां पे ये बाँध है। तो ये टिहरी बाँध की आपको एक तस्वीर दिखाई गई है। तो ये आंदोलन हुए हैं सिर्फ और सिर्फ पर्यावरण को बचाने के लिए। अब यहाँ पे देखो सामाजिक विकास की बात क्या हो रही है कि अगर ये आदिवासी आंदोलन क्यों कर रहे हैं कि अगर यहाँ पे बाँध बन जाएगा तो सरकार हमें हटाएगी, तो जो हमारी जगह है वो चली जाएगी। हम इतने सालों तक यहाँ पे रहे हैं, हमारा जो कल्चर है, हमारी संस्कृति है, हमारा खान पीन, हमारी आजीविका, जो कुछ भी, वो सब कुछ यहीं से जुड़ा हुआ है, सब कुछ यहीं से जुड़ा हुआ है। और सरकार कह रही है यहां से हट जाओ तुम लोग, हमें तो कुछ बाहर जाकर के कुछ काम करना भी नहीं आता, कुछ कमाना भी नहीं आता, हमारा तो जीवन ही तबाह हो जाएगा। तो ये सामाजिक विकास है। और हम अर्थशास्त्र के विकास वाले चैप्टर में पढ़ चुके हैं कि विकास सबके लिए अलग-अलग है। आपके लिए विकास और कुछ है, मेरे लिए विकास और कुछ है। इसी प्रकार से सरकार के लिए आर्थिक विकास बहुत कुछ है, पर आदिवासियों के लिए सामाजिक विकास है। उनके लिए यही विकास है कि उनकी जगहों को खाली ना कराया जाए। इन परियोजनाओं का विरोध मुख्य रूप से स्थानीय समुदायों के वृहद स्तर पर विस्थापन के कारण है। इनका देखो मुख्य विरोध क्यों हो रहा है, क्योंकि विस्थापन हो रहा है। विस्थापन का मतलब इंग्लिश में होता है डिस्प्लेसमेंट।
डिस्प्लेसमेंट, देखो स्थापन, स्थापन मतलब कहीं पर जाकर के स्थापित हो जाना। जैसे अभी भी आपने गणेश चतुर्थी पे गणेश जी का स्थापन कर, स्थापना करी होगी। नवरात्र आने वाले हैं तो हम माता रानी की स्थापना करते हैं। स्थापना मतलब बिठाना, ठीक है, बिठाना, वहां पे स्थापित करना उनको। और विस्थापन क्या है, वहां से हटा देना। जैसे आप विसर्जन कर करके आते हैं तो वो विसर्जन है, तो विस्थापन, स्थापन को हटा देना मतलब जो उनके स्थापन हुआ हुआ है उन सबको हटा देना। और जैसे कि फिर जब स्थापन हो, विस्थापन हो जाएगा तो लोगों को इस प्रकार से अपनी अपनी जगह छोड़ करके क्या है जाना पड़ेगा, वो जगह ढूंढेंगे और कहीं पे रहेंगे। उनकी आजीविका जो पूरा लाइफ स्टाइल है ना उनका, वो सारा इससे इफेक्टिव हो जाएगा और लोगों को जाना पड़ेगा। सबसे बड़ा जो दुख है ना वो यही है कि लोगों का विस्थापन होता है, बाकी और कोई प्रॉब्लम नहीं है। सरकार पर्यावरणविदों से भी बात कर लेती है, सबको सरकार हैंडल कर लेती है। जो मुख्य परेशानी आती है वो यही आती है कि लोगों का विस्थापन कराना सरकार के सामने एक बहुत बड़ी चुनौती होती है, क्योंकि भारत की सरकार है ना बहुत उदारवादी सरकार है, लिबरल सरकार है, स्ट्रिक्ट नहीं है, बिल्कुल भी कठोर नहीं है। नहीं हटोगे तुम, नहीं हट रहे, गोली मार दो सबको, मार दो गोली, ये वाला नहीं है। हम गोली से नहीं, हम गले लगाकर मिलाने वालों में है। मानो भाई, ऐसे नहीं तो ऐसे मानो। पर हम बहुत से देश ऐसे हैं अगर जनता बात नहीं माने गोली मार देते, पर हमारी सरकार है और हमारा देश है ना बहुत उदारवादी, हम एक एक इंसान की परवाह करते हैं। हम भारत सच में एक लोकतांत्रिक देश है। आमतौर पर स्थानीय लोगों को उनकी जमीन, अब भाई वहां से जा रहे हो तो जमीन तो छूटेगी, आजीविका, आजीविका मतलब लाइवलीहुड, जो उनका पूरा वहां से कमाने का सब कुछ। अब वो जो लोग आदिवासी जो जंगलों में रह रहे हैं वो वहीं से कुछ फल फ्रूट तोड़ के खा लेंगे, वहीं कुछ काम धंधा कर लेते, तो उनमें उनकी पता वो पूरी दुनिया ही वो है बस, उससे बाहर वो जाना ही नहीं चाहते। तो आजीविका है वहां उनकी। और संसाधनों, और वहां पे जो संसाधन है, अब देखो जंगलों को काटा जाएगा और है तो कितने संसाधन वहां पे है, कितने रिसोर्सेज हैं, वो सारे के सारे हटा दिए जाएंगे। से लगाव एवं नियंत्रण देश की बेहतरी के लिए कुर्बान करना पड़ता है, पर देश के लिए सर्वोपरि देश है, देश से बढ़कर के कुछ भी नहीं है। देश के लिए ये सब कुछ अपनी आजीविका, संसाधन, अपनी जमीन सब क्या कर देते हैं भाई, कुर्बान कर देते हैं। चलो ठीक है भाई, देश का भला होगा तो ठीक है, हम तो देख लेंगे, कोई दूसरी जगह ढूंढेंगे, पर देश का भला सर्वोपरि है और सबसे इंपॉर्टेंट है। अब ये भैया सोच रहे हैं कि क्या आप जानते हैं, क्या जानते हैं आप? <laughs> जो जानते हैं वो हम आपको बताएंगे। सरदार सरोवर बाँध गुजरात में नर्मदा नदी पर बनाया गया है, ठीक है। तो सरदार सरोवर बाँध, सरदार सरोवर, ठीक है, सरदार पटेल के नाम पर है। सरदार सरोवर बाँध बनाया गया कहां पर? गुजरात में नर्मदा नदी के ऊपर बनाया गया है। यह आपको नर्मदा नदी का मैंने मैप दिखाया है, जो मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश से बहना शुरू करती है और बहती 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 गुजरात होती हुई क्या है, अरेबियन सी में या अरब सागर में जाकर के गिर जाती है। तो आपको ध्यान रखना है कि नर्मदा नदी की शुरुआत कहाँ हो रही है और अंत कहाँ हो रहा है, क्योंकि हमसे मैप के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। वैसे हम मैप की एक स्पेशल क्लास आखिरी में लगाएंगे, जो जो टॉपिक्स आपके दिए हुए हैं स्पेशली उन्हीं की लगाएंगे, पर फिर भी आप मैप से समझेंगे तो बहुत बेहतरीन तरीके से आपको चीज समझ आएगी। तो नर्मदा नदी बहती हुई फिर अरब सागर में गिर जाती है। यह भारत की एक बड़ी जल संसाधन परियोजना है जिसमें चार राज्य महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, गुजरात, राजस्थान सम्मिलित है। तो मतलब इस योजना का जो बेनिफिट है वो चार राज्यों को मिलता है, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, गुजरात और राजस्थान। मतलब इन चार जगह पे क्या है, पानी पहुंचाया जाता है, वहां पर विद्युत का जो काम है वो हो जाता है। तो सरदार सरोवर जो बांध है गुजरात का, जो नर्मदा नदी पे बनाया गया, उसके चार राज्यों को फायदा मिल रहा है। सरदार सरोवर परियोजना गुजरात के 9490 गांवों, गुजरात के 9490 गांवों, 173 कस्बों तथा राजस्थान के 124 गांवों के सूखाग्रस्त तथा मरुस्थलीय भागों को जल की आवश्यकता को पूरा करेगी। ये देखिए कितना इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है। जहां पे सूखा है, जहां पे पानी नहीं पहुंच पा रहा है, वहां के 9490 तो सिर्फ और सिर्फ गुजरात के गांव, 173 कस्बे और 124 राजस्थान के वो गांव जहां पर क्या है, बहुत सूखा है, पर वहां पर सरदार सरोवर बांध के कारण क्या है, पानी पहुंच जाएगा। बहुउद्देशीय परियोजनाओं की लागत और लाभ के बंटवारे को लेकर अंतर्राज्यीय झगड़े आम होते जा रहे हैं। अब देखो क्या है कि जब आप इतना बड़ा प्रोजेक्ट बना रहे हैं तो उस प्रोजेक्ट में क्या है, थोड़ा बहुत विवाद होना आम बात है, तो उसमें कोई बड़ी बात नहीं होती है। ये जो आपको दिखाया गया है सरदार सरोवर डैम दिखाया गया है, और ये गुजरात में क्या है, गुजरात में केवड़िया, केवड़िया आपने नाम और सुना होगा, वहां पर सरदार पटेल की प्रतिमा बनाई गई जो स्टेचू ऑफ यूनिटी है और दुनिया की सबसे बड़ी प्रतिमाओं में से एक है, वो सबसे बड़ी प्रतिमा ही है वो। और वो केवड़िया है जो आपको वो यहाँ पे देखने को मिलेगा और केवड़िया पर ही वो बनाया गया। क्या आप जानते हैं कि कृष्णा गोदावरी विवाद की शुरुआत महाराष्ट्र सरकार द्वारा कोयना पर जल विद्युत परियोजना के लिए बांध बनाकर जल की दिशा परिवर्तन कर कर्नाटक और आंध्र प्रदेश सरकार द्वारा आपत्ति जताए जाने से हुई है। देखो कोयना भी क्या है, कोयना भी एक नदी है और जो महाराष्ट्र सरकार है, महाराष्ट्र सरकार ने क्या करा, कोयना नदी पर जल विद्युत परियोजना के लिए बांध बना दिया, कोयना डैम वहां पर बना दिया जिसका नाम कोयना डैम है, वो बना दिया। अब उससे क्या हुआ कि कर्नाटक और आंध्र प्रदेश की सरकारों ने आपत्ति जताई, बोले ये क्या बात कर दी यार आपने, हैं, ये क्या बात हो गई, आपने डैम बना लिया, आप पानी को रोक लोगे, आप वहां से बिजली का भी उत्पादन करोगे, सारे काम करोगे, हमें क्या फायदा भाई, पानी को थोड़ी बांट सकते हो आप, वो तो आपका भी है हमारा भी है, और अपन तो वैसे ही भी एक देश के हैं, तो पानी को बांटने की जरूरत क्या है। तो उससे क्या है, बहुत आपत्ति खड़ी हुई। तो कृष्णा रिवर का एक बार मैप देख लेते हैं। तो कृष्णा जो रिवर शुरू हो रही है वो महाराष्ट्र में महाबलेश्वर है, सतारा के पास में, वहां से शुरू होती है और बे ऑफ बंगाल, बंगाल की खाड़ी में आकर के गिर जाती है, ठीक है। अब एक जो कृष्णा रिवर है ना, ये क्या है, कृष्णा रिवर मुख्य रिवर है और इसी में क्या है, कोयना एक ट्रिब्यूटरी है, सरिता नदी है जो उसमें आकर के आगे जुड़ती है और एक छोटी नदी है। तो जो ये जो नदी है ना कृष्णा वाली, कृष्णा का जो बहाव है, जो बहने का फ्लो है वो किधर है, वेस्ट टू ईस्ट है, मतलब ऐसे बह रही है, ये जो नदी बह रही है वो इस प्रकार से बह रही है, वेस्ट टू ईस्ट बह रही है, मतलब पश्चिम से पूर्व की ओर आकर के गिर रही है। पश्चिम से शुरू हुई तभी तो पूर्व में आकर के गिरी है बंगाल की खाड़ी में। अगर पूर्व से शुरू होती तो पश्चिम में जाकर के गिरती अरब सागर में, पर ये पश्चिम से शुरू होकर के पूर्व में आई है। इसी के अलावा कोयना भी जो है वो लगभग लगभग यहीं से शुरू होती है और शुरू होकर के, पर जो कोयना का जो मूवमेंट है, जो कोयना का फ्लो है वो नॉर्थ टू साउथ है, नॉर्थ टू साउथ है और प्रीति संगम, प्रीति संगम में जाकर के ये मिल जाती है जहां दोनों नदियां, और वहां पर ही क्या डैम का निर्माण कोयना नदी पर ही सरकार ने करवाया। इससे इन राज्यों में पड़ने वाले नदी के निचले हिस्सों में जल प्रवाह कम हो जाएगा और कृषि और उद्योग पर विपरीत असर पड़ेगा। अब देखिए इस बात को और भी समझने की कोशिश करिए। जैसे मान लो कि हमने यहाँ पे न, पानी बना दिया, ये नदी बह रही है, इस नदी पे क्या करा, जब मैंने बीच में यहाँ पे डैम बना दिया, बाँध बना दिया मैंने, अब क्या होगा, पहले वो नदी, दो उदाहरण से समझिएगा, ये एक वो नदी का समय है जब वहां पे कोई डैम या कोई भी बाँध नहीं है, तो सीधा पानी फुल स्पीड से क्या होगा, बहता हुआ जाएगा। अब जब फुल स्पीड से बहता हुआ जा रहा है, इक्वल पानी जाएगा भाई, बीच में से महाराष्ट्र वाले भी पी लो, आंध्र प्रदेश वाले भी पी लो, कर्नाटक वाले भी ले लो, किसी को कोई दिक्कत नहीं। पर यहाँ पे डैम बना दिया तो अब क्या हो रहा है, ये जो पानी का बहाव है वो यहाँ रुक जाएगा, यहाँ रुक जाएगा और यहाँ स्पीड कम हो जाएगी, क्योंकि जब नदी बहती हुई आ रही है तो उसकी स्पीड बहुत तेज है, पर बीच में जब आपने डैम बना दिया है, उसको रोक दिया है पानी को, तो यहां से क्या होगा, स्पीड उसकी बहुत स्लो हो जाएगी, बहुत स्लो स्पीड हो जाएगी, धीरे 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 पानी बहने लगेगा। जब ये धीरे धीरे पानी जाएगा तो क्या बोला है, निचले स्तर में जो जल प्रवाह है वो कम हो जाएगा और इसका कृषि पे भी विपरीत असर पड़ेगा। कहां पे, जो दूसरे राज्य है <laughs> आंध्र प्रदेश, कर्नाटक है, उन दूसरे राज्यों में पड़ेगा, महाराष्ट्र पे नहीं पड़ेगा। तो अपना काम बनता भाड़ में जाए जनता। तो इसलिए महाराष्ट्र सरकार ने ये जो कोयना डैम बनाया है इस पर लेकर के विवाद हुआ है। अब हम लोग जान लेते हैं किसके बारे में, गोदावरी नदी के बारे में। तो अभी हमने बात करी कि कृष्णा गोदावरी का जो विवाद है वो महाराष्ट्र सरकार ने शुरू करा, क्यों? क्योंकि कोयना पर उन्होंने डैम बना दिया। अब जो गोदावरी नदी है वो देखो, गोदावरी नदी नासिक से शुरू होता हुआ वही इसका रूट है और ये भी क्या है, बे ऑफ बंगाल में आकर के गिर जाती है, बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। ये जो है आपको दिखाया गया है कोयना डैम है जो कि महाराष्ट्र का आपको चित्र में दिखाया जा रहा है। नदी परियोजनाओं पर उठी अधिकतर आपत्तियां उनके उद्देश्यों में विफल हो जाने पर है। अब देखो, कोई हम पर उंगली कब उठाएगा, जब हम लोग विफल हो जाएंगे। हम बहुत बड़ी बड़ी बातें करते हैं, अरे मैं ऐसा कर दूंगा, मैं वैसा कर दूंगा, ठीक है, मैं तो डॉक्टर बन जाऊंगा, मैं इंजीनियर बन जाऊंगा, मैं आईएएस बन जाऊंगा। पर जब हम लोग नहीं बनते हैं, हम विफल हो जाते हैं, तो लोग हम पर उंगली उठाते हैं, अरे क्या हुआ, आईएएस की तैयारी कर रहे थे, बने या नहीं बने। लोग हमारी विफलताओं पर उंगली बहुत जल्दी उठाते थे। उसी प्रकार से क्या है कि अगर सरकार कोई प्रोजेक्ट चला रही है, कोई परियोजना चला रही है, अगर वो विफल हो जाएगी ना, तो लोग क्या है उसकी आलोचना करेंगे, लोग उसकी बुराई करेंगे। उसी प्रकार से जो नदी परियोजना चलाई गई, बहुउद्देशीय नदी परियोजना चलाई गई, जिनके बहुत मल्टीपर्पज हमारे पास उद्देश्य थे, वो योजना जब चले गई तो उस पर अधिकतर आपत्तियां, लोगों को जो परेशानी थी वो ये थी कि आप विफल क्यों हो रहे हो बार बार।
इसलिए भी लोग दुखी हो गए थे। ये एक विडंबना ही है कि जो बाँध बाढ़ नियंत्रण के लिए बनाए जाते हैं उनके जलाशयों में तलछट जमा होने से वे बाढ़ आने का कारण बन जाते हैं। अब देखो, अब यहाँ पर हुआ क्या कि भाई हमने बाँध की इसलिए बनाया था, बाढ़ का भी नियंत्रण हो। हमने पढ़ा था ना कि भाई विद्युत उत्पादन हो सकता है, औद्योगिकी में भी इस्तेमाल कर सकते हैं और बाढ़ का भी हम नियंत्रण कर सकते हैं। तो अब यहाँ पर क्या हुआ, उल्टा काम हो गया। जब आपने यहाँ पर Dam बनाया है, यहाँ पे आपने बाँध बना दिया। अब जब यहाँ पे नदी बहती हुई आ रही है, जब नदी बहती हुई आ रही है तो अब मैंने आपको पहले भी बताया है, नदी अपने साथ मिट्टी, पत्थर, कंकर ये लेकर के आती है। कंकर, पत्थर ये लेकर के नदी बहती हुई आती है, क्योंकि जब वो पहाड़ से बहना शुरू करती है तो मोटे मोटे पत्थर तोड़ते तोड़ते नीचे तक छोटे छोटे लेकर के आ जाती है। अब क्या हुआ है कि ये अगर सीधी बहती रहती, कोई Dam या कोई बाँध बीच में नहीं होता, तो ये सीधी जो इसकी मिट्टी है वो आगे तक जा जा करके और थोड़े मिट्टी होकर के बाहर आ जाती है, जिसे कि हम लोग जलोढ़ मृदा कहते हैं, वो चीज हो रही थी। पर अब क्या हुआ है, यहाँ पर ये जब Dam बन गया है, जब बाँध यहाँ पर बन गया है, तो जो मोटे मोटे जो कंकर है वो नीचे क्या है, इकट्ठे होते जाते हैं। जब वो इकट्ठे होते जाते हैं तो मान लो पहले अगर ये बिल्कुल ऐसे प्लेन था, अब ऐसे हो गया है, तो ये धीरे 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 क्या है ऊपर होता जाएगा, और ऊपर जब होता जाएगा तो जो पानी है वो पानी का भाव भी थोड़ा ऊपर होता जाएगा, पानी ऊपर होता जाएगा, और जब ऊपर होता जाएगा तो उससे क्या आएगी, बाढ़ आएगी। तो मतलब जलाशयों पर जो तलछट जमा हो रहे हैं, जो जमा हो रहा है, उसी के बारे में हम यहाँ पर हमने चर्चा करी। अत्यधिक वर्षा होने की दशा में तो बड़े बाँध भी कई बार बाढ़ नियंत्रण में असफल रहते हैं। तो जैसे यहाँ पर हमने क्या कर दिया, थम्स डाउन कर दिया है, क्या काम नहीं हुआ सरकार का। बाँध के जलाशय में तलछट जमा होने का अर्थ यह भी है कि यह तलछट जो कि एक प्राकृतिक उर्वरक है, बाढ़ के मैदानों तक नहीं पहुंचती, जिसके कारण भूमि निम्नीकरण की समस्या बढ़ती है। तो मैंने अभी आपको क्या बताया है कि भैया अगर वहां पर वो बाँध नहीं होता तो वो बिल्कुल छोटा छोटे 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 कंकर होकर मिट्टी होकर के वो बाहर आ जाता, बहाव के साथ वो बाहर आ जाता, और जब बाहर आता तो वो मिट्टी तो हमारे लिए बहुत उर्वरक है, बहुत खाद की तरह बहुत बढ़िया मिट्टी होती है, हमने पढ़ी है जलोढ़ मृदा के बारे में, तो वो मिट्टी बहुत बढ़िया होती है। अब क्या हुआ, वो बाहर आ नहीं पा रहा क्योंकि मोटे मोटे कंकर वो यहीं अटक जाएंगे, वो तलछट जमा हो जाएगा, और जब वो जमा होता जाएगा तो क्या होगा मेरे प्यारे विद्यार्थियों, जो मिट्टी की खराब जो जमीन है वो भी खराब होगी, निम्नीकृत होगी। हमने लैंड डिग्रेडेशन के बारे में, भूमि निम्नीकरण के बारे में भी पढ़ा हुआ है, इसीलिए मैंने इस अध्याय को चुना था क्योंकि ये संसाधन एवं विकास से बहुत जुड़ा हुआ अध्याय है। यह भी माना जाता है कि बहुउद्देशीय योजनाओं के कारण भूकंप आने की संभावना भी बढ़ जाती है, भूकंप भी आ सकते हैं, और अत्यधिक जल के उपयोग से जल जनित बीमारियां, फसलों में कीटाणु जनित बीमारियां और प्रदूषण फैलते हैं। और अगर आप ज्यादा ही जल का यूज करोगे तो उससे जो क्या है बीमारियां भी फैलेगी, फसलों में कीटाणु जनित बीमारियां भी हो सकती है और प्रदूषण भी फैलता है। तो अगर हमें पानी सही नहीं मिलेगा तो हमारी भी इन दीदी जैसी स्थिति हो जाएगी और हम भी ऐसे बिल्कुल नाक को ऐसे करते ही रह जाएंगे। तो इसलिए जो बहुउद्देशीय परियोजना है वो सक्सेसफुल हुई है। हम फाइनली जो निष्कर्ष है, हमारा कंक्लूजन जो है वो यही है कि बहुउद्देशीय जो परियोजना है, जो सरकार ने बाँध बनाया है, जो डैम बनाया है, वो सच में बहुत यूजफुल है। आप हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी का जो पार्ट हम बात करते हैं, जो जल विद्युत की हम बात करते हैं, भारत में जितनी भी आज विद्युत है ना, बिजली है, उसका 22% जो भाग है ना वो जल विद्युत से ही कवर हो रहा है, ठीक है, वो जल विद्युत से ही कवर हो रहा है, हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी से ही कवर हो रहा है। आप सोचिए जब इतना बड़ा पार्ट कवर हो रहा है, वो कैसे हो रहा है? वो डैम बना है, उन पर फिर टरबाइन लगाई गई है, नीचे मशीनें लगाई गई हैं, उसी से वो कन्वर्ट हो रही है। तो हम ये नहीं कह सकते कि नहीं बिल्कुल ही हटा देना चाहिए। किसी भी चीज का निष्कर्ष ये नहीं होता कि आप पूरी तरीके से खत्म कर दो, नहीं, हाँ जो प्रॉब्लम्स आ रही है उनको सॉल्व करना चाहिए। अगर वहां पे जो आदिवासी समुदाय के लोग रह रहे हैं उनकी भी समस्या सुननी चाहिए सरकार को, और पूरी तरीके से क्या है उस पर विचार विमर्श करके ऐसा काम करना चाहिए। हमें हमारे जो वचन हम लोग देते हैं ना, उन्हें कभी नहीं भूलना चाहिए। भारत सरकार ने जब आज़ाद हुआ भारत तो यही वचन दिया था कि हम लोग क्या सामाजिक विकास और आर्थिक विकास को दोनों को ध्यान में रखेंगे। तो सामाजिक विकास की जब बात आ रही है तो उसे हमें टालना नहीं चाहिए, हमें उसने हटाना नहीं चाहिए। लोगों का पूरा पूरा क्या है हमें उस बात में ध्यान रखना चाहिए। और आज का ये लेक्चर नंबर टू यहीं समाप्त होता है। आपको इसमें कोई भी प्रॉब्लम आई हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, और आप हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, Share करें, सब्सक्राइब करें और ताबड़तोड़ तरीके से इसे फैला दें। और यही लिखे सर अब हम हो चुके हैं तैयार और हमें होने लगा है सामाजिक विज्ञान से प्यार। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।